हेलो दोस्तों, मैं हूं PRIYANSH दुबे और मैं लेके आया हूं आपके लिए काफी बड़ी खुशखबरी। जी हां, बात करने वाला हूं लगभग 8,500 वैकेंसीज की। अगर आपने ग्रेजुएशन कर ली, आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई है, then definitely आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। जी हाँ, मैं बात करने वाला हूं एक ऐसी VACANCY की जो हर साल आती है, लेकिन इस बार लगभग 8,500 पोस्टों पे, यानी कि मतलब ऑफिसर स्केल 1 की बात करी जाए, मल्टीपर्पज असिस्टेंट की बात करी जाए, तो टोटल 8,500 पोस्ट के आसपास आपके सामने आपको पोस्ट देखने मिलेंगी और ये VACANCY आपके सामने रिलीज हो चुकी है। क्या रहेगा इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन से Bank इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, क्या और कौन कौन सी क्वालिफिकेशन आपको चाहिए पड़ेगी, तो आइए बात करते हैं सारी चीजों के बारे में। सारी चीजों के बारे में डिटेल में हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहली बात है कि एग्जाम कब कंडक्ट होने वाला है, तो exam will be conducted in the month of August. अगस्त से लेकर अक्टूबर के मंथ में पूरा एग्जामिनेशन प्रोसीजर कंडक्ट होगा। और ऑफिसर असिस्टेंट की VACANCY आई है, ऑफिसर स्केल 1, 2, 3 यानी कि तीनों पोस्टों पर ये VACANCY चालू हुई है। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो आपके लिए सबसे पहली बात ये है कि कौन कौन एलिजिबल रहेगा इन सारी चीज़ों के लिए और कौन कौन से Bank पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो अगर पार्टिसिपेटिंग Bank की बात करी जाए तो इलाहाबाद यूपी ग्रामीण Bank, आंध्र प्रदेश ग्रामीण Bank, विकास Bank, आंध्र प्रगति ग्रामीण Bank. तो ओवरऑल इस टाइप से अगर देखा जाए तो टोटल जितने रूरल Bank इंडिया में से उसमें लगभग 56 Bank इस पूरी VACANCY में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, यानी कि 56 Bank यहाँ पे आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं। <coughs> और इसके अलावा अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करी जाए तो तीनों चीजों के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, यानी कि ऑफिसर स्केल 1, 2 एंड 3 के लिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया किस चीज के लिए क्या रहेगा। बात करते हैं नेशनैलिटी की, तो नेशनैलिटी में अगर सिटीजनशिप की बात करी जाए तो the citizen must be Indian, यानी कि इंडिया का सिटीजन होना चाहिए। इसके अलावा सब्जेक्ट ऑफ नेपाल और सब्जेक्ट ऑफ भूटान और तिब्बतन रिफ्यूजी जो कि 1 जनवरी 1962 से पहले इंडिया आ गए थे। और अगर एज क्वालिफिकेशन की बात करी जाए तो एज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा ऑफिसर स्केल 3 के लिए, यानी कि सीनियर मैनेजर के लिए 21 वर्ष से लेकर 40 वर्ष तक की आपकी आयु होना चाहिए। अगर ऑफिसर स्केल 2 की बात करी जाए यानी कि मैनेजर की पद की बात करी जाए तो 21 वर्ष से लेकर 32 वर्ष तक की आपकी आयु होना चाहिए। ऑफिसर स्केल 1 यानी कि असिस्टेंट मैनेजर की अगर बात करी जाए तो आपकी जो आयु होना चाहिए वो 18 से लेकर 30 वर्ष के बीच में होना चाहिए। अगर मल्टीपर्पज असिस्टेंट की बात करी जाए तो आपकी जो आयु होना चाहिए ये 18 से लेकर 28 वर्ष के बीच में हो सकती है। अगर इस रिलैक्सेशन क्राइटेरिया की बात करी जाए तो SC ST category के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन, OBC category के लिए 3 साल का रिलैक्सेशन, और जो डिसेबिलिटी है यानी कि जो अगर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट की बात करी जाए, जो लोग डिसेबिलिटी एक्ट के अंडर में आते हैं तो उनको 10 साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एक्स सर्विसमैन कोटा में भी 3 साल का एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन दिया जाएगा और ये काफी अच्छी चीज है कि एक्स सर्विसमैन कोटा में भी। और अगर पोस्ट ऑफ ऑफिसर की बात करी जाए तो वहां पे 5 साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और जिन महिलाओं का डाइवोर्स हो चुका है, विडो है या फिर वुमेन जो अपने पति से सेपरेट रह रही हैं और जिनकी दोबारा शादी नहीं हुई है, उनको 9 साल तक 9 साल तक का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। इसके अलावा ये तो होगी रिलैक्सेशन वाली बात। और आपको एक और चीज़ याद रखना है कि अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करी जाए तो किस चीज़ के लिए कौन सी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, तो ये बात कर लेते हैं। ऑफिस असिस्टेंट के लिए सबसे पहली बात है कि आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए और आप जहां भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो वहां के आपके पास आपको लोकल भाषा आना चाहिए। यानी कि जैसे मान लीजिए मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश की लोकल भाषा जो होती है हिंदी, तो हिंदी आपको आना चाहिए। जैसे महाराष्ट्र की अगर बात करिए तो महाराष्ट्र में जो मराठी भाषा बोली जाती है वो आपको आना चाहिए। इसके अलावा आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए। अगर ऑफिसर स्केल 1 की बात करी जाए यानी कि असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट की बात करी जाए तो आपके पास पहले तो ग्रेजुएशन होना चाहिए और इसके अलावा ग्रेजुएशन में भी अगर आपके पास agriculture, horticulture, forestry, animal husbandry, agriculture engineering, pisciculture, agriculture marketing, information technology, management, law और इकोनॉमिक्स में अगर आपके पास ग्रेजुएशन है तो आप डेफिनेटली इस चीज़ के लिए एलिजिबल रहोगे। और इसके अलावा आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज आना चाहिए और आपके पास वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर होना चाहिए। अगर जनरल Banking मैंने ऑफिसर की बात करी जाए तो आपके पास एटलीस्ट मिनिमम एक ग्रेजुएशन की डिग्री तो होना ही चाहिए। उसके अलावा जिसमें आपने मिनिमम 50% मार्क्स ऑब्टेन किए हो और इसके अलावा जिनके पास प्रेफरेंस उनको दी जाएगी जिनके पास Banking में डिग्री है, फाइनेंस में डिग्री है, मार्केटिंग में है, एग्रीकल्चर में, हॉर्टिकल्चर में, फॉरेस्ट्री में है, एनिमल हस्बेंड्री में है और इसके अलावा मैनेजमेंट में, लॉ में है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में। लेकिन इसके अलावा भी एक और जो चीज़ इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे आपका एक्सपीरियंस मैंडेटरी होगा कि आपने 2 साल एज अ ऑफिसर किसी Bank में काम करके रखा हो। अगर स्पेशलिस्ट ऑफिसर की बात करी जाए तो स्पेशलिस्ट ऑफिसर के लिए ये सीनियर मैनेजर वाली पोस्ट रहती है और यहाँ पे आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स में भी आपकी डिग्री चल जाएगी, कम्युनिकेशन में भी आपकी डिग्री चल जाएगी, कंप्यूटर साइंस में भी आपकी डिग्री चल जाएगी और मिनिमम 50% मार्क्स आपके पास होना चाहिए। और जो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन चाहिए यानी कि आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए ASP में, PHP में, C++ में, जावा में और विजुअल बेसिक में और OCP extra में। और इसके अलावा अगर आप चार्टेड अकाउंटेंट की VACANCY के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास चार्टेड अकाउंटेंट होना चाहिए। और इसके अलावा अगर आपके पास फील्ड में आपके लिए 1 साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस मैंडेटरी है, चाहे आप IT के पोस्ट में अप्लाई करो चाहे चार्टर्ड अकाउंटेंट में अप्लाई करो। अगर आप लॉ ऑफिसर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ से एक डिग्री होना चाहिए जिसमें आपने मिनिमम 50% मार्क ऑब्टेन किए हो और 2 साल का आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए एज ए एडवोकेट। अगर आप ट्रेजरी मैनेजर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास चार्टर्ड अकाउंटेंट या MBA in finance की डिग्री होना चाहिए और 1 साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आप मार्केटिंग ऑफिसर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो MBA in marketing होना चाहिए और इसके अलावा आपके पास 1 साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। और अगर आप एग्रीकल्चर ऑफिसर के लिए अप्लाई कर रहे हो तो 2 साल का आपके पास रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। सीनियर मैनेजर की बात करी जाए तो सीनियर मैनेजर में आपके पास मिनिमम 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और इसके अलावा आपके पास डिग्री होना चाहिए।
तो ये जो आपके पास डिग्री होना चाहिए और ये जितनी भी चीज़ें हैं ये आपको वैलिड रहेंगी। आपके पास 2/7/2018 से पहले की डिग्री होना चाहिए, यानी कि अगर आपके पास 2/7/2018 के बाद अगर आपका रिजल्ट डिक्लेयर होता है तो उस चीज़ को कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो overall 2/7/2018 is the final criteria. और अगर कैलकुलेशन और परसेंटेज की बात करी जाए तो 59.99% को भी कंसिडर नहीं किया जाएगा। 60% मतलब 60%, 59.99% भी कंसिडर नहीं किया जाएगा। एप्लीकेशन फी की बात कर लेते हैं तो जो SC ST और PWD candidate है उनके लिए जो एप्लीकेशन फी रहेगी वो रहेगी 100 रुपये और बाकी सारे लोगों के लिए जो एप्लीकेशन फी रहेगी वो रहेगी 600 रुपये। एग्जाम के स्ट्रक्चर की बात करी जाए तो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो मल्टीपर्पज असिस्टेंट के लिए जो पेपर होता है उसमें आपके मेनली दो सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी, जो कि आपको 40-40 नंबर के पूछे जाएंगे। और इसके लिए आपके लिए जो टाइम मिलेगा वो आपको मिलेगा 45 मिनट का, यानी कि 45 मिनट में आपको 80 क्वेश्चन आंसर करना है, जिसमें आपके रीजनिंग के क्वेश्चन इंक्लूड रहेंगे और न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन इंक्लूड रहेंगे। अगर ऑफिसर स्केल 1 की बात करी जाए तो ऑफिसर स्केल 1 का जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा उसमें भी रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि 40-40 मार्क्स के रहेंगे। इसके लिए भी जो आपको टाइम अलॉटमेंट रहेगा वो आपको टोटल कंपोजिट टाइम 45 मिनट का आपको टाइम मिलेगा। और अगर आप इन चीज को इसको क्वालिफाई करते हो then you will be eligible for the mains examination. Mains examination में पूरा जो आपका टेस्टिंग होगा ये आपके 5 सब्जेक्ट पे किया जाएगा, reasoning, numerical ability, general awareness, English language और हिंदी लैंग्वेज और कंप्यूटर लैंग्वेज। और टोटल 200 मार्क्स का पेपर होगा जिसके लिए आपको 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा। और सिमिलर पैटर्न फॉलो करेगा ऑफिसर स्केल 1 में भी सिमिलर पैटर्न रहेगा और यहाँ पे भी 200 मार्क्स का पेपर होगा जिसमें आपको 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा। अगर ऑफिसर स्केल लेवल 2 की बात करी जाए तो लेवल 2 के लिए जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा उसमें भी मेनली यहाँ पे जो आपका सिंगल एग्जामिनेशन होगा, सिंगल लेवल एग्जामिनेशन होगा, ये आपका 200 नंबर का पेपर होगा जिसमें आपसे reasoning, quantitative aptitude, financial awareness, English, Hindi and computer knowledge के ऊपर पेपर पूरा बेस्ड होगा, जो आपको टोटल 200 मार्क्स का पेपर होगा। ऑफिसर स्केल और स्पेशलिस्ट कैडर की बात की जाए तो स्पेशलिस्ट कैडर में भी 2 घंटे 30 मिनट का पेपर आपके सामने आपको फेस करना पड़ेगा। ऑफिसर स्केल 3 की बात करी जाए तो टोटल 2 घंटे का पेपर होगा जो कि 200 मार्क्स का होगा, जिसमें ये पांचों सब्जेक्ट आपको फेस करना पड़ेंगे, लेकिन आप इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में से कोई भी एक सब्जेक्ट चूज कर सकते हो। और अगर आप कट ऑफ क्वालिफाई कर जाते हो then you will be eligible for the mains examination, और मेंस एग्जामिनेशन के बाद आप अगले राउंड के लिए प्रोसीड कर सकते हो। तो ओवरऑल ये आपका कुछ एग्जाम स्ट्रक्चर रहेगा, पूरा जो आपका एग्जाम सिनेरियो है इस तरीके से फॉलो किया जाएगा। और जो आपके exam score obtained in online examination है तो अगर देखा जाए तो पूरा का पूरा जो एग्जाम, इस पूरे जो एग्जामिनेशन प्रोसेस है इसमें नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस भी फॉलो किया जाएगा, यानी कि अलग अलग सेशन में जो लोग पेपर दे रहे हैं, यानी कि अगर आप मान लीजिए आपके अलग अलग शिफ्ट में पेपर होते हैं तो आपको पेपर का लेवल हो सकता है डिफरेंट रहे, लेकिन उस प्रोसेस में भी नॉर्मलाइजेशन स्कोर फॉलो किया जाएगा। और इसके अलावा ऑफिस असिस्टेंट की बात करी जाए तो ऑफिस असिस्टेंट के जो फाइनल मेरिट बनेगी वो खाली उस बेस पे बनेगी कि आप मेंस एग्जामिनेशन में कितना मार्क, कितना स्कोर इसके स्कोर कर रहे हो। और अगर पोस्ट ऑफिसर स्केल लेवल 1 की बात करी जाए तो ऑफिसर स्केल 1 में भी आपके मेंस एग्जामिनेशन के मार्क्स कंसिडर किए जाएंगे। इंटरव्यू मतलब जो फाइनल इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्टिंग होती है उसमें खाली मेंस एग्जामिनेशन के मार्क्स कंसिडर किए जाएंगे। और अगर ऑफिसर स्केल 2 की बात करी जाए एंड ऑफिसर स्केल 3 की बात करी जाए तो इसमें जो आपने एक सिंगल लेवल एग्जामिनेशन में जो मार्क्स स्कोर किए वो आपके फाइनल इंटरव्यू के लिए मार्क्स कंसिडर किए जाएंगे। एग्जामिनेशन सेंटर की बात करी जाए तो examination centre multiple examination centre में ये पेपर होने वाला है। और इसके अलावा ये सारे के सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थे जो आपको फॉलो करना है। और अगर आपको अप्लाई करना है तो आप IBPS की वेबसाइट पर जाके अप्लाई कर सकते हो। और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करी जाए तो total number of multiple post पे VACANCY आई है, लेकिन अगर टू बी वेरी प्रिसाइज कितने पोस्ट पे VACANCY आपके सामने आई है तो 5205 पोस्ट आपके पास रहेंगी ऑफिस असिस्टेंट की, यानी कि अगर आप ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो टोटल 5205 पोस्ट है। और अगर ऑफिसर स्केल 1 के लिए अप्लाई कर रहे हो तो 3312 यानी कि लगभग 3300 पोस्ट आपके सामने रहेंगी, तो इस पर आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए अगर आप बैंकिंग फील्ड में कहीं ना कहीं जाना चाहते हो। और काफी बड़े लेवल पे पोस्ट आएंगे, लगभग अगर देखा जाए ऑफिसर स्केल 1 की पोस्ट मिलाया जाए और ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट मिलाया जाए तो लगभग 8500 से ऊपर पोस्ट आपके सामने आई है। तो सिंपल सी थिंग है कि अगर आप बैंकिंग फील्ड में जाना चाहते हो और अगर अभी तक आपने नहीं सोचा है तो मैं आपको पहले से बता रहा हूँ कि अब जो पूरा सीजन आ चुका है ये बैंकिंग का सीजन है। यहाँ पे आपको कंटिन्यूस एग्जामिनेशन मिलने वाले हैं और एक से बढ़ के एक एग्जामिनेशन आपको मिलेंगे जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो बैंकिंग। और बैंकिंग में सबसे अच्छी बात ये होती है कि टोटल 3 महीने का शेड्यूल होता है, 3 महीने के शेड्यूल में आपको अल्टीमेटली जॉब मिल जाती है। तो आपको पूरा का पूरा प्रोसीजर आपके सामने क्लियर है। Just the thing is you need to apply. और अप्लाई करने के अलावा जो हमारे नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं वो तो स्टार्ट हो रहे हैं 8 जून से, तो आप 8 जून से आके हमारे किसी भी ब्रांच में ज्वाइन कर सकते हो। और एक और चीज़ मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि 8 जून से बैच स्टार्ट हो रहे हैं। अभी जब से नोटिफिकेशन डिक्लेयर हुआ है हमारे पास कंटिन्यूस कॉल आ रहे हैं बच्चों के कि सर बैच कब से स्टार्ट हो रहा है, तो सीट्स जो रहेंगी वो हमारे लिमिटेड रहेंगी। तो आप अगर चाहते हो कि आपको कोई भी दिक्कत डिफिकल्टी फेस ना हो तो आप एडवांस में अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए, आप अपनी सीट बुक कर सकते हो। कल के कल में आप अपनी सीट को बुक कर सकते हो और ताकि आप परसों से जो हमारे बैच स्टार्ट हो रहे हैं आप उनको प्रॉपरली अटेंड कर सको। तो काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जैसे अभी RRB की पोस्ट आई, इसके बाद IBPS PO की पोस्ट भी आएगी। तो ओवरऑल अगर आप एक एग्जाम की तैयारी करते हो तो आपके आने वाले एग्जाम की भी तैयारी हो जाएगी। Just the thing is you need to take it seriously. अगर आप बैंकिंग फील्ड में अगर आपने ड्रीम नहीं भी बनाया है तो बैंकिंग जॉब इतनी अच्छी रहती है कि यहाँ पे पर्क्स, अलाउंसेस और बाकी सारी चीजें काफी अच्छी होती हैं। तो आप एटलीस्ट इस चीज को अप्लाई करिए और एक बार इसके लिए मेहनत करके देखिए, definitely you are going to get the positive result. तो